अस्सलाम वालेकुम। आज का नावल है MeerabHayat का HaiTuHiMeriManzil। हमारी सब्सक्राइबर्स की रिक्वेस्ट और हमारी राइटर की परमिशन से अपलोड किया जा रहा है। हम अपने राइटर के तहे दिल से शुक्रगुजार हैं जिन्होंने हमें इस नावल को रिकॉर्ड करने की परमिशन दी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस कर दें हमारे चैनल की लेटेस्ट अपडेट्स हासिल करने के लिए। Love is waste of time, मुंह को टेढ़ा करके उसने उन दोनों के हस्ब तवक्का जवाब दिया। राना ने इसके जवाब पर इस अंदाज़ में गर्दन हिलाई थी जैसे कहना चाह रही हो इसका कुछ नहीं हो सकता, जबकि what is love पूछने वाली मरियम ने लारोश नियाज़ी को खा जाने वाली नज़रों से देखा था, जो अब बेनियाज बनी अपने सामने रखी चिप्स की पैकेट में से चिप्स उठा उठा कर दांतों से कुतर रही थी। भूखी न दीदी, मेहमान मैं हूँ और चिप्स से तुम इंसाफ कर रही हो। अगर इन बड़े बड़े दीदों में कुछ शर्म बाकी है तो लाओ अब मुझे भी मौका दे दो। इसके सामने से प्लेट झपटते हुए मरियम ने उसे शर्म दिलाने की नाकाम कोशिश की थी। राना ने इसके हक़ में ज़ोर शोर से गर्दन हिलाई थी। इन दोनों के यूं यकजान दो कल्ब हो जाने पर लारोश ने अपनी सुरमई आंखें तकरीबन फाड़ते हुए इन दोनों पर धावा बोला था। ओ हेलो मैडम, रोज़ रोज़ आने वाले को मेहमान नहीं कहते। हर दूसरे दिन बाद तो तुम हमारे घर आ जाती हो, अब क्या रोज़ रोज़ तुम्हारे सामने लवाज़मात पेश करें हम? और बेशर्मी की तो भी खूब कही। मैं बेशर्म और तुम दोनों हर वक्त इश्क मोहब्बत की बातें कर कर के मेरा दिमाग खाली करती रहती हो। बेहतर ये है कि मेरा दिमाग चाटने की बजाय घर जाकर थोड़ा शहद चाट लो, ताकि तुम्हारा ये बाजे की तरह फटता स्पीकर कुछ बेहतर हो। सर्दी के बायस मरियम की भारी होती आवाज़ पर चोट करते हुए आखिर में वो मुस्कुराते हुए बोली थी। राना ने हैरत से इसकी चलती ज़ुबान को देखा, जबकि मरियम ने नाक पर से मक्खी उड़ाने वाले अंदाज में सर झटका था। जिसका दिमाग ऑलरेडी खाली हो उसके लिए हम सिर्फ हदायत की दुआ ही कर सकते हैं। बाकी हमारा टेस्ट अभी इतना भी ख़राब नहीं हुआ कि तुम्हारा फफूंद लगा दिमाग चाटें। एक के बाद एक चिप्स मुंह में रखते हुए उसने लारोश नियाज़ी को चिढ़ाया था। मरियम के चटपटे जवाब पर लारोश का खुलता मुंह देख कर राना ने बेसाख्ता कहका लगाया। अब तुम मुझ पर हंस लो, अरे मैं पूछती हूँ, कैसी कज़न हो तुम जो मेरी इज़्ज़त अफजाई पर अपने इन पियानो बजाते दांतों की यूँ खुलेआम नुमाइश करवा रही हो। इसने राना के ऊपर नीचे टेढ़े मेढ़े दांतों पर चोट की, जबकि राना ने इसकी दुहाई पर अपने होंठों पर यूँ हाथ रख लिया जैसे अपने दांतों को छुपाने की कोशिश कर रही हो। अब हंसने की बारी मरियम और लारोश की थी। दोनों खिलखिलाकर हंसी थी। आखिर में राना की हंसी भी उनकी हंसी में शामिल हो गई। राना नियाज़ी और लारोश नियाज़ी दोनों आपस में कज़न भी थीं और बचपन से ही इनमें गहरी दोस्ती भी थी, जबकि मरियम खान से इनकी दोस्ती कुछ ज़्यादा पुरानी नहीं थी। मगर इसके बावजूद इन तीनों की आपस में खूब गाढ़ी छनती थी। अब भी वो तीनों इकट्ठी मिल बैठी तो मरियम ने हमेशा की तरह अपनी पसंदीदा टॉपिक मोहब्बत छेड़ दिया था, जिस पर लारोश नियाज़ी हमेशा की तरह चिढ़ गई थी। सोफे पर धनस कर बैठती वो हाथ में पकड़े पेन को रजिस्टर पर चलाने की बजाय अपनी मोमी उंगलियों में घुमा रही थी। इसे बार बार मरियम और राना पर गुस्सा आ रहा था, जो इसे यहाँ फंसा कर खुद जाने कहाँ चली गई थीं। तभी इसकी नज़र करीब आते ज़ैन नियाज़ी पर पड़ी। लारोश ने फ़ौरन से पहले अपनी नज़रें रजिस्टर पर जमाई थीं और हाथ में पकड़े पेन को जल्दी जल्दी रजिस्टर पर घसीटती हुई खुद को पढ़ाकू साबित करने की नाकाम कोशिश करती, यकीनन वो अपने सर पर खड़े ज़ैन नियाज़ी को चकमा देने के चक्करों में थी। मगर इसे बेवकूफ़ बनाना इतना आसान न था, क्योंकि वो इसकी मैथ्स में कमज़ोरी से बखूबी वाकिफ़ था। सो हाथ में पकड़ा चाय का कप टेबल पर रखते हुए झुका था और इसके हाथ से रजिस्टर लेते हुए सफ़े पर हल हुए सवाल को देखने लगा। लारोश ने अपनी बाकायदा कपकपाती उंगलियों को भींच कर इनकी लर्जिश पर काबू पाने की कोशिश की थी। जूँ जूँ इसकी नज़रें सफ़े पर फिसल रही थीं, इसकी कुशादा पेशानी की सलवटों में इजाफ़ा हो रहा था। इसने लारोश को सख्त चतुनों से घूरा। इसके तासुरात का जायज़ा लेती लारोश ने सटपटा कर नज़रें झुका लीं। घंटा हो चुका है और तुमसे अभी तक एक सवाल भी हल नहीं हुआ। चबा चबा कर बोलता वो इसे हकलाने पर मजबूर कर गया था। अभी दस मिनट पहले ही तो इसे ये सवाल हल करने का कहकर वो किचन में चाय पीने गया था। और अब वो इसके सर पर खड़ा घंटे का मुजदा सुना रहा था। मम मगर ज़ैन भाई अभी तो आप गए थे, पाँच मिनट में सवाल थोड़ी हल होता। वो मिनमिनाई। जिन्होंने करना होता है ना मोहतरमा, वो दो मिनट में हल कर लेते हैं। अब ज़रा दिमाग पर ज़ोर डालो और जो मैं समझा रहा हूँ इस पर ठीक से तवज्जो देना। इसके पहलू में बैठते हुए वो संजीदगी से बोला। डार्क नाइट की खुशबू ने लारोश नियाज़ी को बेचैन किया। वो खिसक कर ज़रा दूर हुई और पूरी दिल जमई से रजिस्टर पर नज़रें जमाई थीं। ज़ैन अहमर नियाज़ी का सफ़ेद सुर्ख माइल हाथ बड़ी तेज़ी से रजिस्टर पर मोती बिखेर रहा था।
ग्रे शर्ट के बाजू कोहनियों तक फोल्ड किए वो मुकम्मल तौर पर मसला फ़ैसागोरस इसे समझाने की सही कर रहा था। कलाई पर चमकते स्याह बाल इसकी वजाहत में इजाफ़ा कर रहे थे, मगर इसकी डैशिंग पर्सनैलिटी से बेपरवाह लारोश शहरोज़ नियाज़ी गायब दिमागी से हूँ हाँ कर रही थी। ज़ैन अहमर के डर की बदौलत सब कुछ इसके सर से गुज़रता जा रहा था। तकरीबन दो घंटे बाद इसे इस अजियत भरी कैद से आज़ाद करके वो वापस ऑफिस चला गया था, जबकि अपने दुखते सर को मसलते हुए लारोश शहरोज़ ने मरियम और राना की हालत ख़राब करने का सोचा। Okay now be serious. लारोश की तरफ से मुतवज्जा होते हुए मरियम ने संजीदा सी शक्ल बनाई थी। दोनों इसकी तरफ हमातन गोश हुईं। तुम्हें मोहब्बत से क्या मसला है? मुझे हर फजूल काम से मसला है और मोहब्बत से बढ़कर कोई और फजूल काम हो ही नहीं सकता, सो बस। एक मिनट, मोहब्बत कोई काम नहीं है, मोहब्बत तो एक एहसास है जो जब दिल में उतरता है तो इंसान को कुछ खबर नहीं रहती, समझी मिस भोंगी? मुदल्लिल अंदाज में बोलती वो लारोश नियाज़ी को तपा गई थी। इसीलिए मैं तुमसे इस टॉपिक पर बात नहीं करती, तुम बड़ी अम्मों की तरह मुझे दलाइल देने बैठ जाती हो। बस मैंने कह दिया कि मोहब्बत फजूल है तो बस है। खामोश तमाशाई का किरदार अदा करती राना ने अपनी ठोड़ी पर हाथ जमा कर एक अच्छी सामिया बनने की कोशिश की थी। लो देखो भला राना, अब इसके पास कोई जवाब नहीं है तो ये चिढ़ना शुरू हो गई है। लारोश की ज़िद से ज़िच होते हुए इसने राना को बीच में घसीटा था। यार इसे छोड़ो मरियम, इसका दिमाग उल्टा है और बकौल तुम्हारे खाली भी है। जब इसको होगी ना तब पता चलेगा इसे कि मोहब्बत नाम किस चीज़ का है। इसके जवाब की मुंतज़िर लारोश को देखते हुए उसने मरियम को समझाया था, जबकि हस्ब तवक्का अपने से मुखालिफ जवाब पाकर लारोश ने इन दोनों को घूरा था। हमें ऐसे देखने की बजाय तुम किसी हैंडसम को इन कातिलाना नज़रों से देख लो तो वह पक्का तुम्हारा आशिक हो जाएगा। राना को आंख मारते हुए मरियम ने इसे छेड़ा। लारोश ने तपते हुए पास पड़े कुशन्स इन दोनों को मारने के लिए फुर्ती से उठाए थे, मगर वो दोनों इससे भी ज़्यादा तेज़ फुर्ती से उठी थीं और बेड से कालीन पर छलांग लगाते हुए कमरे के बंद दरवाजे की तरफ दौड़ी थीं कि वो जानती थी कि अब इन दोनों की खैर नहीं। लारोश ने तांग कर निशाना लगाया था, मगर हाय अफसोस के कुशन राना को लगने की बजाय दरवाज़ा खोलकर अंदर आती नफीसा नियाज़ी के ऐन सर पर जा लगा था। अम्मी लारोश के मुंह से घुटी घुटी सी चीख निकली थी, जबकि नफीसा बेगम को कुशन लगता देख लारोश की बनने वाली दुर्गत का सोचकर इन दोनों ने अपनी हंसी दबाई थी। क्या हो रहा है यहाँ और तुम्हारा बचपना कब ख़त्म होगा लारोश? कमरे की अबतर हालत देखकर वो अपने मिजाज के ख़िलाफ़ कदरे सख्त लहजे में बोली थी।
सो सॉरी अम्मी, ये मैंने अकेले नहीं किया, ये दोनों बराबर की हिस्सेदार हैं। अपनी सफाई देते हुए इसने दांत कचकचाते हुए इन दोनों को भी मौरिदुल इल्ज़ाम ठहराया था, जो नज़रें झुकाए हाथ लटका कर खड़ी शराफत की अमली तस्वीर लग रही थीं। नफीसा बेगम ने इन्हें सरज़निश करती नज़रों से देखा था। चची जान, मैंने तो सच्ची इसे कुछ भी नहीं कहा। राना ने अपनी सफाई देते हुए लारोश को मज़ीद चिढ़ाया था कि जानती थी वो नफीसा बेगम के सामने कुछ नहीं बोलेगी। इसी बात का फ़ायदा उठाते हुए मरियम ने भी भरपूर हिस्सा लिया। राना बिल्कुल ठीक कह रही है आंटी, हम दोनों तो बस इसको ये कह रहे थे कि ज़ैन भाई से मैथ्स के इम्पोर्टेंट लेक्चर समझ ले, कल इसका मैथ का टेस्ट है, मगर बस ज़ैन भाई के नाम पर ये चिढ़ गई। मना कर रही थी कि इनसे बिल्कुल नहीं पढ़ेगी। हम तो आपके पास ही आ रहे थे कि इससे पीछे से हम पर कुशन की बरसात शुरू कर दी। अपनी आंखों को मासूमियत से पटपटाते हुए मरियम ने सही मायनों में लारोश की जान अजाब में डाली थी, जबकि इसकी इस जवाब हाज़री पर राना ने आंखों ही आंखों में इसे दाद दी, जबकि इन दोनों की गद्दारी पर हक्का बक्का खड़ी लारोश सर को नफ़ी में हिलाने के काबिल भी न रही। ज़ैन नियाज़ी की मौजूदगी से वैसे भी इसकी जान जाती थी। लारोश, अभी अपनी बुक्स लो और ज़ैन के पास जाकर टेस्ट की तैयारी करो। चलो जल्दी शाबाश। नफीसा बेगम ने इसे हस्ब तवक्का आर्डर दिया था। मगर अम्मी, मुझे ज़ैन भाई से नहीं पढ़ना, वो मिनमिनाई। कोई अगर मगर नहीं, जल्दी करो वरना इसे यहीं भेज दूंगी। नफीसा बेगम ने इसे तनबीह की। मुंह बसोड़ते हुए इसने अपना कॉलेज बैग उठाते हुए लाउंज की तरफ कदम बढ़ाए थे, जहां ज़ैन नियाज़ी बकौल इसके मिस्टर जल्लाद पहले से ही बिराजमान था, जबकि इसको फंसा कर राना और मरियम नौ दो ग्यारह हो चुकी थीं। तुम्हारी एहसान फरामोशी पर मेरे सदक़े वारी जाने को दिल कर रहा है। एक तो हमने तुम्हारा भला किया और बजाय शुक्रगुजार होने के तुम हम पर ही गुस्सा निकाल रही हो। अगले दिन कॉलेज में फ्री पीरियड मिलते ही वो इन दोनों के सर पर जाकर खड़ी हुई, जो बड़े मज़े से कैंटीन में बैठी मुंह चला रही थीं। राना से तो खैर वो ताई के पोर्शन में जाकर ही दो दो हाथ कर चुकी थी, मगर यहाँ मुकाबिल मरियम थी, जो सामने वाले को तपाने में अपना सानी न रखती थी। अब भी लारोश के दावा बोलने पर आखिर में ज़िच होते हुए इसने ही इसे करारा सा जवाब दिया था। इसके लफ्ज़ एहसान फरामोशी पर लारोश शहरोज़ नियाज़ी ने अपनी सुरमई आंखें ख़तरनाक हद तक खोल लीं, जबकि इसके यूं आंखें फैलाने पर राना ने चेहरा नीचे करके अपनी बेसाख्ता उमड़ने वाली हंसी रोकने की नाकाम कोशिश की। अलबत्ता मरियम हनूज़ इसकी तरफ मुतवज्जा थी। कौन सा एहसान अज़ीम किया है तुमने मुझ पर, बताओ ज़रा। तीसरी चेयर पर बैठते हुए वो मैदान में उतरी।
पाँच घंटों तक वो हलाकू खान मेरे दिमाग का कोरमा बनाते रहे और तुम बात कर रही हो एहसान की। मोहतरमा, अगर भलाई का इतना ही शौक़ है तो ख़ुद पढ़ लिया करो उनसे, मुझे फंसाने की ज़रूरत नहीं है। तीखे लहजे में बोलती हुई वो मुबालगा आराई की हद कर गई थी। दो घंटों को पाँच घंटों का नाम देते हुए इसने बिल्कुल परवाह नहीं की थी। जहाँ वो मरियम को ज़ैन अहमर से पढ़ने के मशवरे से नवाज रही थी, वहीं इसके ज़ैन अहमर को हलाकू खान कहने पर राना ने इसे घूरा था, जबकि राना के घूरने पर वो सटपटाई। ऐसे घूरो मत, तुम्हें भी पता है वो कितने जल्लाद हैं, इसने अपनी सफाई दी। हाँ तो इसका क्या मतलब है कि तुम मेरे सामने मेरे ही भाई की तारीफ़ में ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करोगी? इसे मसनूई हवकी से देखती राना बोली थी, जिस पर लारोश ने सिर्फ सर झटकने पर इक्तफ़ा किया। अच्छा छोड़ो ये सब, वो देखो वहाँ वहाँ फोर्थ टेबल पर मरियम ने उन दोनों को ज़रा फासले पर बैठे दो लड़कों की तरफ मुतवज्जा किया, जिनमें से एक लड़का दिलो जान से इनकी तरफ ही मुतवज्जा था। हाँ तो क्या है? लारोश ने उस जानिब देखने के बाद बेज़ारी से इससे इस्तफसार किया। तो क्या तुम्हारा आशिक है ये, और तुम ऐसी अनजान बन रही हो जैसे तुम्हें खबर ही नहीं। मरियम ने अपनी छोटी छोटी आंखें मायनी हेजी से घुमाई थीं। वो पूरी की पूरी उछल पड़ी। तुम्हारा दिमाग तो ठीक है, पता नहीं किस लफंगे को मेरा आशिक बना रही हो। मैंने तो आज से पहले इसे कभी नहीं देखा। लारोश ने एक बार फिर इस लड़के को देखा था और गौर से देखने के बाद मरियम को जवाब दिया, मैडम दो माह हो चुके हैं तुम्हें कॉलेज ज्वाइन किए और ये लड़का पहले दिन से हमें फॉलो कर रहा है। इसका क्या मतलब है? मेरा ख्याल है मुझ अकेली ने ये कॉलेज ज्वाइन नहीं किया, तुम दोनों भी मेरे साथ ही इस कॉलेज आई हो। मैं भी तुम्हारी इन चुन्नी चुन्नी आंखों में डूब गया हो वो ब्लैक मैन। इस लड़के की सांवली रंगत पर चोट करते हुए इसने मरियम को बीच में घसीटा था। राना ने ज़ोरों शोर से गर्दन हिलाई। हाय हमारी ऐसी किस्मत कहाँ, तुम्हारे इन बड़े बड़े दिलकश ढेलों को देखने के बाद मुझ बेचारी दुखियारी की ये छोटी छोटी आंखों में कौन डूबेगा। मरियम ने आह भरी थी, जबकि इसके इस मजलूमाना अंदाज पर इन दोनों ने अपनी मुस्कुराहट दबाई थी, क्योंकि वो लड़का इनकी जानिब ही मुतवज्जा था। विशी, मुझे लग रहा है मरियम ठीक कह रही है, वो देखो अभी भी तुम्हें ही देख रहा है। राना ने भी अपना फ़र्ज़ अदा किया। लारोश ने चिढ़कर तीसरी बार इस लड़के को देखा जो दो माह बाद लारोश के अपनी जानिब तीसरी मर्तबा मुतवज्जा होने पर मुस्कुराया था। वो सर ता पैर सुलग गई। खबीस लोफर इंसान कैसे घूर घूर कर देख रहा है। चबा चबा कर बोलती वो इन दोनों को हंसने पर मजबूर कर गई थी। वो दोनों इसकी हालत से खूब लुत्फ़अंदोज़ हो रही थीं जो गुस्से से लाल पीली होती जा रही थी।
तुम दोनों अपने दांतों की नुमाइश करवाना बंद करोगी अब? तब कर इसने खीखी करती राना और मरियम को घूरा। यार वैसे लड़का बुरा नहीं है। हाय लुक्स डैशिंग, हेयर कट देखो उसका, उफ़ कितना सूट कर रहा है इस पर। अल्लाह जी क्या लग रहा है, कसम है अगर ये मुझे ऑफ़र कराए ना तो मैं तो सोचने का वक्त भी ना लूँ। मरियम की ज़ुबान किसी सूरत रुकने को तैयार न थी। वो फुल मूड में थी, मगर मुकाबिल भी राना और लारोश थीं, जो इसके ड्रामेबाजी से ज़रा मुतासिर न हुईं। अगर अब तुमने अपनी बकवास बंद ना की ना तो आज घर जाते ही ज़ैन भाई को बता दूंगी, लारोश ने इसे धमकी दी। मुझे नहीं लगता कि ज़ैन भाई के समझाने से ये लड़का पीछे हटेगा। सिंसियर लग रहा है, राना ने संजीदगी से अपनी राय दी। हाँ तो और क्या, पक्का आशिक लग रहा है। लारोश अब तो तुम्हें मोहब्बत होकर रहेगी बेटा। मरियम भी कहाँ रुकने वाली थी। मैं ज़ैन भाई को इस लफंगे के बारे में नहीं, तुम दोनों के बारे में बताऊंगी कि तुम दोनों मुझे इसकी तरफ रागिब करने की कोशिश कर रही हो। इन दोनों को वार्निंग दी। अब घबराने की बारी इन दोनों की थी। फिर कुछ याद आने पर मरियम ने हंसते हुए सर झटका था। ज़ैन भाई के सामने तुमसे ज़ैन भाई तो ठीक से बोला नहीं जाता और बात कर रही हो इन्हें हमारी शिकायत लगाने की। मरियम ने इसे चिढ़ाया, जिसकी हमायत में राना ने हमेशा की तरह ज़ोरों शोर से गर्दन हिलाई। राना तुम तो बस यूं ही रटू तोते की तरह ये दस मन का सर हिलाती रहा करो। मरो तुम दोनों यहीं, मैं तो जा रही हूँ। अगर यहाँ बैठी रही तो वो नमूना आज मुझे नज़रों ही नज़रों में हज़म कर जाएगा। अपना बैग कंधे पर लटकाते हुए वो चबा चबा कर बोलती वहाँ से चली गई, जबकि राना और मरियम इसके यूं तप कर चले जाने पर खिलखिला कर हंसी थीं। लाउंज में पड़े सोफ़ों में से एक पर पाँव पसार कर बैठी वो इंग्लिश की बुक हाथ में थामे आंसर क्वेश्चन याद कर रही थी, जब वो शर्ट के बाजू फोल्ड करता हुआ इसके सामने पड़े सोफे पर आकर बैठा। वो फ़ौरन से पहले सीधी हो बैठी। कैसा हुआ टेस्ट? इसके चेहरे पर नज़र जमा कर वो अज़ली संजीदगी से बोला था। क कौन सा टेस्ट? इसने अनजान बनने की नाकाम कोशिश की थी। इसके चेहरे पर उड़ती हवाइयाँ इसके अनजान बनने का वाज़ेह सबूत दे रही थीं। मैथ्स के टेस्ट की बात कर रहा हूँ, आज ही था ना? इसके चेहरे पर कुछ खोजते हुए वो एक एक लफ्ज़ चबा चबा कर बोलता इसे परेशान कर गया। अपने हाथों की लर्जिश पर काबू पाते हुए लारोश ने लहजे को मजबूत बनाने की नाकाम कोशिश की। वो वो आज मैथ्स वाले सर छुट्टी पर थे। क कल होगा टेस्ट। खुद पर जमी ज़ैन नियाज़ी की पोस्टमार्टम करती नज़रें इसका दिल दहला रही थीं। आज यकीनी तौर पर इसकी शामत आनी ही आनी थी। ठीक है, राना को बुलाओ। इसे खोजती निगाहों से देखते हुए ज़ैन नियाज़ी ने हुक्मनामा जारी किया।
लेकिन ज़ैन भाई इसके और मेरे सब्जेक्ट्स तो चेंज हैं। इसको मेरे मैथ्स के टीचर की गैर हाज़िरी का बिल्कुल नहीं पता। मम मैं सच कह रही हूँ। मैथ्स वाले सर आज एबसेंट थे। अपनी मोमी उंगलियाँ चटखाती हुई वो इसे यकीन दिलाने की कोशिश कर रही थी। मैंने कब कहा कि मैं राना से तुम्हारे टीचर की गैर हाज़िरी के बारे में पूछूँगा। ज़ैन अहमर नियाज़ी की कुशादा पेशानी पर लातादाद शिकनों का जाल बुन गया। इसके तासुरात देखते हुए लारोश को शिद्दत से एहसास हुआ कि वो कुछ गलत बोल गई है। टेस्ट दिखाओ कहाँ है? कितने मार्क्स आए हैं दिखाओ मुझे। इसने सख्त लहजे में लारोश शहरोज़ नियाज़ी को हुक्म दिया। वो बाकायदा कांपने लगी। मैं कह रहा हूँ टेस्ट दिखाओ। वो इसके सर पर आन खड़ा हुआ। वो तो मैंने मैंने फाड़ कर फेंक दिया। ज़ैन भाई मार्क्स बहुत गंदे मिले थे। वो अब रो देने को थी। ज़ैन अहमर ने गुस्से से इसे घूरा। इंतहाई बेवकूफ़ लड़की हो तुम। अगर ठीक नहीं हुआ था तो कम अज़ कम मुझे तो दिखा देती। मैं मिस्टेक्स ही क्लियर करवा देता तुम्हें। सॉरी ज़ैन भाई। अपने शंगरफी लबों को दांतों से कुचलते हुए वो डरते डरते बोली। तभी ज़ैन अहमर की नज़र इसके बलाई लब के कटाव से ज़रा ऊपर चमकते स्याह तिल पर पड़ी थी। शंगरफी लबों से ऊपर वो चमकता तिल बेहद भला लग रहा था। एक पल को इसकी नज़र साकित हुई थी। फिर दूसरे ही पल वो नज़र फेर गया था। इसे मैथ्स की बुक लाने को कहकर खुद सोफे पर ढह सा गया। थकन से चूर वजूद को सुकून देने के लिए इसने आंखें मूंदी थीं। दो हम शुदी लबों का जोड़ा और उनसे ऊपर चमकता तिल उसकी आंखों के पर्दे पर वाज़ेह लहराया था। ज़ैन अहमर ने बेचैन होकर आंखें खोल लीं। फिर सर झटक कर सीधा हो बैठा। कॉलेज बैग कंधे पर लटकाए वो इसके मुकाबिल आकर बैठ गई। ज़ैन अहमर ने रजिस्टर पकड़कर अपनी खूबसूरत हैंड राइटिंग को सफ़े पर बिखेरते हुए इसे सवाल समझाना शुरू किए थे। ना चाहते हुए भी आज बार बार इसकी निगाह लारोश नियाज़ी के इस तिल पर अटक रही थी जो बड़ी शान से इसकी शहाबी रंगत पर दमक रहा था। अपनी बदलती हालत से घबरा कर वो उठ खड़ा हुआ। मेरे सर में दर्द हो रहा है। I will teach you tomorrow. अपनी पेशानी मसलते हुए वो लारोश से मुखातिब हुआ जिसने इसकी बात सुनते ही फर्मा बरदारी से इस बात में सर हिलाया। अंदर ही अंदर इसने ज़ैन अहमर से जान छूट जाने पर खुदा का शुक्र अदा किया था। पुश्त पर बिखरे स्याह बालों को समेटते हुए इसने गर्म कंबल खुद पर से हटाया था और चलती हुई आईने के सामने आन खड़ी हुई। अपना जायज़ा लेने के बाद वो फ्रेश होने के लिए वॉशरूम में घुस गई। दिसंबर के ठंडे महीने में आज की सुबह कदरे चमकीली थी।
इतवार का दिन वो सोकर गुजारती थी, मगर खिलाफ मामूल आज इसकी आंख ज़रा जल्दी खुल गई थी। तकरीबन ग्यारह बजे के करीब वो फ्रेश होकर बाहर लाउंज में आई तो नफीसा बेगम को गैर मौजूद पाकर किचन में चली आई। अम्मी, अम्मी कहाँ हैं आप? नफीसा बेगम को ढूंढती हुई वो किचन में चली आई, जहाँ वो ताज़ा बनाया गया शीर खुरमा डूंगों में निकाल कर फ्रिज में रख रही थीं। आह, शीर खुरमा, मैं तो मज़े ले लेकर खाऊंगी, बच्चों की तरह खुश होते हुए वो ताली बजाकर बोलती। नफीसा बेगम के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखेर गई थी। पहले नाश्ता तो कर लो, फिर खा लेना शीर खुरमा भी, और अपनी भी जान की भी होश ले लो, कितनी बार मुझसे तुम्हारा पूछ चुकी हैं। ओह, नफीसा बेगम के सरजनिश करने पर इसे अफसोस हुआ। वाकई वो काफ़ी दिन से भी जान से नहीं मिली थी। ठीक है, फिर मैं पहले उनसे मिलाऊं, फिर नाश्ता करूँगी। उनका गाल छूते हुए वो ताई जान के पोषण में जाने के लिए मुड़ी थी, क्योंकि बी जान यानी उसकी दादी अम्मा ताई के पोषण में क़याम पजीर थीं। अरे रुको, इनके लिए ये शीर खुरमा तो लेती जाओ, तुम्हें पता तो है वो गरम गरम खाती हैं, ठंडा लेकर जाओगे तो दोबारा गरम करवाएंगी। शीर खुरमा का एक डूंगा इसे पकड़ाते हुए वो मुस्कुराते हुए बोली। लारोश ने इस बात में सर हिलाते हुए डूंगा इनसे ले लिया और फिर छोटे छोटे कदम उठाती हुई लाउंज के आखिर में ऊपर की तरफ जाती सीढ़ियाँ चढ़कर वो ताई के पोर्शन में आ गई। लाउंज वीरान पड़ा था। वो सीधा किचन में चली आई, जहाँ ताई अम्मा यकीनन दोपहर के खाने की तैयारियों में मसरूफ़ थीं। राना मैडम हस्ब मामूल सोने का शुगल फरमा रही थीं। अस्सलाम वालेकुम ताई अम्मा। डूंगे को शेल्फ पर रखते हुए इसने फरहाना बेगम को सलाम किया। इसे वहाँ देखकर वो शफ़क़त से मुस्कुराई थीं। वालेकुम सलाम। आज ये चांद बड़े दिन में कैसे निकल आया? इसके गुलाब चेहरे को प्यार से देखते हुए इन्होंने मुस्कुराते लहजे में इस्तफसार किया। इनके चांद कहने पर वो जनप गई। अरे नहीं ताई अम्मा, अभी पिछली इतवार ही तो आई थीं। लारोश शहरोज़ नियाज़ी ने उनका शिकवा दूर करना चाहा था। इतवार से लेकर इतवार तक आठ दिन होते हैं बेटा जी। फरहाना बेगम ने इसे लाजवाब किया। वो हंस पड़ी। अच्छा मेरी प्यारी ताई अम्मा, मुझसे गलती हो गई, नेक्स्ट टाइम के लिए मेरी तौबा। कानों को हाथ लगाते हुए वो लाड से बोली थी। इन्होंने आगे बढ़कर इसे गले लगा लिया। वो बेसाख्ता खिलखिलाई। ओके ताई अम्मा, अब मैं बी जान के पास चलती हूँ, अभी तो इनसे भी मेरी क्लास लगनी है। ज़ुबान निकालते हुए वो शरारतन बोली। फरहाना बेगम बेसाख्ता हंस दी। किचन से निकलकर वो सीधी बी जान के रूम में आई थी। अस्सलाम वालेकुम बी जानी। अपनी तरंग में इन्हें सलाम करती वो कमरे में मौजूद ज़ैन आमिर नियाज़ी को नहीं देख पाई थी। इस पर नज़र पड़ते ही लाशोर का रंग मुतग़य्यिर हुआ था। उसने फ़ौरन से बाजू पर झूलता दुपट्टा कंधे पर लटकाया था। वो अक्सर इसके लापरवाह हुलिये पर चोट किया करता था। वालेकुम सलाम, आ गई मेरी बेटी रानी को मेरी याद। उनके लहजे में वाज़ेह शिकवा था। वह पल में बेचैन हुई।
ज़ैन की मौजूदगी में वो बी जान से ला जताने में हिचकिचा रही थी। बी जान, टेस्ट हो रहे हैं मेरे, बस इसीलिए मसरूफ़ थी। लारोश ने उनको नरमी से जवाब दिया। अलबत्ता हाथों की उंगलियां आपस में मरोड़ते हुए वो कुछ बेचैन लग रही थी। सफ़िया बेगम भी जान उसकी हिचकिचाहट का मतलब समझती थीं, तभी मुस्कुराते हुए ज़ैन अहमर नियाज़ी को वहाँ से जाने का इशारा किया। वो कंफ्यूज बैठी लारोश पर एक भरपूर निगाह डालकर वहाँ से निकलता चला गया। उफ़, thank God B जानी, आपने मेरी मुश्किल आसान कर दी। तौबा, पूरे हलाकूहान हैं, इनके सामने तो इंसान लब भी नहीं हिला सकता। अफसोस से गर्दन हिलाते हुए इसने इन्हें इतला दी। सफ़िया बेगम की नज़र दरवाजे में इस्तदा ज़ैन अहमर पर पड़ी जो चेहरे पर सुर्खी लिए अपने लिए इसके अल्फाज सुन रहा था। इन्होंने नॉन स्टॉप बोलती लारोश से नज़रें बचाकर अपनी मुस्कुराहट रोकी, जबकि अब वो कह रही थी, हाँ तो मैं ये बता रही थी कि मेरे टेस्ट हो रहे थे बीजानी, और पिछले एक हफ्ते से इसी सिलसिले में ये मोहतरम रोज़ाना पाँच घंटे मेरे दिमाग की लस्सी बनाते रहे हैं। बस इसी वजह से मुझे टाइम नहीं मिला और मैं आपके पास नहीं आ पाई। हाथों को अफसोस से मलते हुए वो मस्कीनियत से बोली। सफ़िया बेगम खुलकर मुस्कुराईं, जबकि इनके यूं मुस्कुराने पर ज़ैन अहमर ने हफ्की से इन्हें देखा। बेड की साइड टेबल पर रखी वो अपनी गाड़ी की कीज़ लेने पलटा था, मगर लारोश की बा आवाज़ बुलंद तबसरे सुनकर वहीं रुक गया। लारोश की इसकी जानी पुश्त थी, इसलिए वो सुकून से भी जान को अपना मसला बता रही थी। बाकी इंशाअल्लाह अगली वीडियो में।